दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर भारत और रशिया को लेकर, और इस समय भारत ने कुछ ऐसा कमाल कर दिया है जिससे चीन भी भारत से पीछे छूट चुका है और इस खबर को सुनते ही रूस भी गदगद हो चुका है। दरअसल आप सभी को बता दूँ कि इस समय रशिया के कच्चे तेल के दो बड़े ग्राहक हैं, भारत और चाइना, और इनसे ही पश्चिमी देश और अमेरिका काफी ज्यादा चिढ़ता है। और अभी जब प्रधानमंत्री मोदी यूक्रेन की यात्रा पर गए थे तब भी यूक्रेन ने भारत से कहा था कि भारत को रशिया से कच्चा तेल नहीं लेना चाहिए, परंतु अभी इसी महीने के आंकड़े निकल के सामने आए हैं जिसमें बताया गया है कि भारत ने चीन को भी पीछे पछाड़ दिया है रशिया से कच्चा तेल खरीदने में। और इस खबर को सुनकर रशिया भी काफी ज्यादा खुश है और रशियन मीडिया का आर्टिकल आप सभी के स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएगा, जिसमें रशियन मीडिया खुद बता रही है कि भारत ने चीन को पछाड़ते हुए हमारे कच्चे तेल का सबसे ज्यादा खरीदारी करी है और भारत की तरफ से एक दिन में बीस लाख सत्तर हजार बैरल के आसपास का कच्चा तेल खरीदा गया है। वैसे आप सभी को बता दूँ कि भारत एक दिन में करीब 50 लाख बैरल कच्चा तेल खरीदता है, जिसमें से बीस लाख सत्तर हजार बैरल कच्चा तेल रशिया से आया है, जिसके कारण से हम चाइना को भी सरपास कर चुके हैं रशिया से कच्चा तेल खरीदने में। और रशिया से हमें कच्चे तेल के ऊपर डिस्काउंट भी मिलता है, जिसके कारण से भारत के पैसे भी बचते हैं। अब चीन की बात करें तो चीन ने इसी समय अवधि के दौरान करीब सत्रह लाख साठ हजार बैरल के आसपास का कच्चा तेल खरीदा है, जिसके कारण से चीन भारत से इस महीने पीछे छूट चुका है। अब आप सभी को बता दूँ कि रशिया से जैसे जैसे डिस्काउंट के अंदर बढ़ोतरी होगी तो भारत से कच्चे तेल का इंपोर्ट भी रशिया से बढ़ता जाएगा। अभी कुछ महीनों पहले डिस्काउंट कम हो गया था, जिससे भारत ने रूस से कच्चा तेल लेना कम कर दिया था।